बहुत इलम है इसलाम कि उम्मत मुनोंने शराब हराम कराई कि शराब इन एक बाद कोई किसी बेवा को और किसी अरत को असलाम अलेकुनों सो विल्कम बैक टूर यूटीप चैनल मरा नाम है सुरेश खान और भी आप लोग देख रहे हो सुरेश रेक्शन यूटीप चैनल दोस्तों बहुत ही स्क्रोलिंग कर रहा था मतलब सोचल मेड़ा पर में बहुत सारी वीडियो देखता हूँ डिक टाक पर बात करते हैं और आप लोग खुद भी कमेंसेशन में जो भी रोश्णी डालना चाहते हैं तो डालेंगे सो लैट स्थाट टेवेडवेडवेड़ को स्टार्ट करते हैं और इस विडू को देखते हैं इसके बाद इससे पर शाड़ सी कुट्ट कूगाता है अंतौग को आप जानती है हाजिद महों मसाप कन है उनका जनम कभ ऊधा आप लोगों को पैदा होते हिज देखा तो वाह किया विल्कुंसी का उससे गूरृबत का जमाना कहा जाता था जीहालत का जमानें बबनान भाई इसी तरह special development इसी तरह positive लोग चाहिए माश्रे रह के लिए बाइन नभी नभियु के अल्ला के प्यारे नभी हैं ऊपर बात भूखा विखा रहा है कि अगर कोई बढ़ोसी भूख रहा है तो उनों और का आप खाना नहीं खा सकते काई चीजे उन्हें पंवंद की पचास वक्त की नमाज खे ताब से अल्लाव के मी ते पर दे परदे में उनसे बात चीज थी बादी थी कि पढ़े हैं पढ़ते हैं पंडीची पढ़िए कुरान भी पढ़ते हैं तो गैजी सुड़ों को देखने के बाद मेरा जो कामन सिंस के रहा है वो ही है कि आप लोग ने देखा हो बाद सुशिल मेडिया पर बहुत सारे लोग इंडियन लोग पाकिस्तानी लोग चाहे मुसिलम और गए मुसिलम लड़ते रहते हैं आप नहीं है आप नहीं है और गयरा मतलब नेप्रत नेगेटिविटी पहला दे रहते हैं लेकिन अगर इसी तरह लोग इस पंडित की तरह लोग यह बई जो है जो दूसरे मजभब को इज़त देना चानते हैं मैंने में रेक्शन क्यू कर रहा हूं इस वीड़ो के बारे में मैं बोल क्यू रहा हूं इतना टाइम क्यू दे रहा हूं इस वीड़ो को इसलिए की पाजिटिविटी पहला रह रही है जो के इज़त देना जानते हैं जो के मैं खुद मुसलिम हूं तो मैं में इस बहने हमें इ decentralized ती हमारे मذहब को तो मेरे दिलमें इन के लिए इस बढ़ जो एक दूसरे के माशिरे को, एक दूसरे की कंट्रीज को, एक दूसरे के मजभब को इज़त देना जानते हो, और वो लोग बहुत कम है, आप लोग इने देखा होगा कि मुस्लिम मुस्लिम चलते लड़ते आ रहे हैं, उनके दादा वगेरा वगेरा, कुछ आसल भी नहीं हो और जो भी जिसका भी दिल करे तो यह अजाली है, आर किसी को, यह आ जालाव और उनके दरम्यान का मामला है, जो जिस मजभब पर जायए, जो जिस मजभब को पालो करे, वो उनका एक अलग किसम है, हम जबरदस किसी को अपने मजभब से पर नहीं ला सकते हैं, आप दूसरी की मज़़ब को इज़दे और के मज़बじゃない इसे देंगे तो हमारी मज़ब को इज़देंगे इसी तरह एक माषीरा जो इदेंगाय हिए और सब अच्छा माहौल होगा तो कितनी जबरदस बात है ना कि आप लोग इसी तरह की ट्राई करें और इस तरह लोग बन जए जिस तरह यह बई है तो बहुत अच्छी बात ही कही सच्छा भी बातों में थी बहुत और बहुत ही कुछ इलम भी था मुम्मद स्लिल्लाओं के बारे में बहुत इलम था इन भाई को तो मैं इसे लोग वपर पखर करता हूँ मैं इनसानियत को भी देखता हूँ कि यार ये इनसान है इसने एक मजभब के बारे में पाजिटिव बात ही कही तो बहुत ही अच्छी बात है माशालाओ अलाओ आपको इदायत दे तो आखिर में बस इतना कहना चाहता हूँ कि आप लोग जहाभी हो खुछ रहो अबाद रहो एक दूसरे को इज़त दे इन गालियों से इन अप्रतों से कुछ नहीं होता उच नहीं बनता तो आप लोग को चाहिए कि एक ऐसा माशारा क्रियेट करें पाजिटिवीटी स्प्रीट करें अगर आप लोग अपर कोई गम है पीकर है दर्द है तो आप लोग दूसरे को गाली देने से दूसरे को पीटने से दूसरों को बुरा बला कहने से आप लोग अपने आप से दूर तो नहीं कर सकते लेकिन अगर आप लोग एक दूसरे को इज़त देंगे और ओ आपको इज़त देंगा तो वो आपकी वो खुशी एक अलग किसम की होती है तो आप लोग ऐसा ट्रही करें तो इन्शालला बहुत जल एक अच्छा माशरा क्रियेट होगा एक अच्छी दुनिया में सब एक दूसरे को इज़त देंगे तो आप लोग आज से खुद को बदले तो यह दुनिया बदलेगी और कोई अपने आपको बदले तो यह दुनिया बदलेगी तो मैं तो मैं नहीं कहुंगा क्वान है किया गया क्कौन किस कब्ढाएंगी तो सब इसे है तो फिले अप नियाब पड़रे करेंगे यू मैं भुट पर गरूँगा आप नियाब पर करें तो इसी तरह यह माशरा बदलेगा और इन्शालला जरू बदलेगा और आखिर में वस इतना किना जाता हूँ कि आप लोग हमारी चैनल को सब्सक्राइब करो लाइक करो और स्वेड़ों को शेयर करो कि लोग मेरे इस मेसेज को पालो करें और यह दूसरी को इज़त है और यह गाली वगेरा इस अब दूर करें अपने हैं से तो जहाँ भी